ये आधार कार्ड बनाना है CSC center, आधार कार्ड सुधारना है CSC centre, PAN card बनाना है CSC सेंटर, जाति आवासीय बनाना है CSC सेंटर, पैन कार्ड बनाना है CSC सेंटर, वोटर कार्ड बनाना है CSC सेंटर, टिकट बुक करना है CSC सेंटर। तो इन सभी जो काम होते हैं वो CSC सेंटर के माध्यम से होता है और CSC सेंटर एक गवर्नमेंट आईडी होता है। तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आप किस तरह से CSC सेंटर को ले सकते हैं, उसका आईडी पासवर्ड किस तरह से प्राप्त कर सकते हैं, उन सब चीज़ों के बारे में आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल पर पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जो मैं इस CSC सेंटर के बारे में बात करने वाला हूँ, ये हमारा एक पूरा सीरीज आने वाला है, दस से ग्यारह वीडियो का ये सीरीज होने वाला है और दस से ग्यारह वीडियो में आप पूरा कंप्लीट सीख पाएंगे कि किस तरह से CSC सेंटर का आईडी लेते हैं। तो CSC सेंटर आईडी लेने से पहले आपको बताने वाला हूं कि उसके लिए TEC certificate के लिए अप्लाई करना पड़ता है। वो TEC certificate आसानी से नहीं मिलता है, उसके लिए हमें एग्जाम देना पड़ता है। हमें दस मॉड्यूल्स का एग्जाम देना पड़ता है सबसे पहले, और दस मॉड्यूल को जैसे आप कंप्लीट करते हैं इसके बाद आपको फाइनल एग्जाम देना पड़ता है और फाइनल एग्जाम देने के बाद आपको TEC certificate मिलता है और TEC certificate मिलने के बाद आप CSC के लिए अप्लाई करते हैं और CSC अप्लाई करने के बाद फाइनली आपको आईडी और पासवर्ड कंप्लीट मिल जाता है। इन सभी प्रोसेस को मैं बारीकी से बताने वाला हूं इस सीरीज के माध्यम से। ये जो हमारा सीरीज होने वाला है दस से ग्यारह वीडियो का सीरीज होने वाला है और आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूं सबसे पहले कि किस तरह से आपको TEC certificate अप्लाई करना है, कितना पेमेंट आपको कटाना पड़ेगा और साथ ही साथ किस तरह से TEC certificate के लिए जो आईडी पासवर्ड होता है वो आप कैसे प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो TEC certificate का फुल फॉर्म क्या होता है मैं आज की इस वीडियो में सबसे पहले आपको बताने वाला हूं। TEC का जो फुल फॉर्म होता है टेली सेंटर इंटरप्रेन्योर कोर्स होता है और इसमें जैसे ही आप रजिस्टर करते हैं तो आपको इसमें टेन मॉड्यूल्स का एग्जाम देना पड़ता है। उसके लिए आपको तैयारी के लिए अलग से वीडियो मिल जाते हैं, पीडीएफ मिल जाते हैं, आप वहां से तैयार करके आपको एग्जाम देने होंगे। तो जैसे ही आप टेन मॉड्यूल्स टेन टेन नंबर का होता है, टेन नंबर में से आपको फोर नंबर लाना कंपलसरी है। अगर चार नंबर आप नहीं ला पाते हैं दस में से तो आप उस मॉड्यूल में फेल कर जाते हैं और फिर से आपको एग्जाम देना पड़ता है। अगर उसमें फेल करते हैं तो आपको कोई भी परेशानी नहीं होने वाला है। लेकिन जैसे ही आप टेन मॉड्यूल्स को कंप्लीट करते हैं इसके बाद आपका फाइनल एग्जाम होता है। तो फाइनल एग्जाम में भी आपको पांच बार मौका दिया जाता है, पांच बार आपको मौका मिलता है। तो पांच बार में आपको उस एग्जाम को क्लियर करना पड़ता है। तो पहला टर्म में अगर आप फेल कर जाते हैं तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, दूसरे टर्म में भी आप फेल कर जाते हैं तो फर्क नहीं पड़ने वाला है, लेकिन पांच टर्म के अंदर में आपको फाइनल कंप्लीट कर लेना है उस एग्जाम को। आपको एक सर्टिफिकेट मिल जाता है जो TEC certificate है और इसके बाद आप CSC सेंटर के लिए अप्लाई कर पाएंगे। तो चलिए सबसे पहले चलते हैं, हम सबसे पहले TEC certificate के लिए हम रजिस्ट्रेशन करते हैं और इसके बाद आईडी और पासवर्ड प्राप्त करते हैं। इसके बाद फिर हम आगे मॉड्यूल की ओर बढ़ेंगे। तो ये जो हमारा वीडियो का सीरीज होने वाला है दस से ग्यारह वीडियो का सीरीज होने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं।
आप सभी लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे हम गूगल क्रोम ब्राउज़र में आ चुके हैं और गूगल क्रोम ब्राउज़र में आपको सर्च करना है TEC certificate, ठीक है। तो सबसे पहले TEC certificate आप सर्च कीजिए और सर्च करते ही आपके सामने कुछ इस तरह का वेबसाइट नज़र आ जाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं TEC certificate के लिए हमारे यहाँ पे CSC center entrepreneur dot in के लिए वेबसाइट है हमारा और इस वेबसाइट पे ही आपको जाना है, कोई अदर वेबसाइट पे नहीं जाना है। और यहाँ पे TEC certificate के डायरेक्ट लॉगिन करने के लिए यहाँ पे हमारे पास लिंक दिया गया है, लेकिन यहाँ पे मैं जाने वाला नहीं हूँ। सबसे पहले हम TEC certificate के वेबसाइट पे जाएंगे। तो जैसे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं तो हमारे सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाते हैं। आप देख सकते हैं ये टेली सेंटर इंटरप्रेन्योर कोर्स का जो भी यहाँ पे हमारे सामने कितना बेहतरीन तरीके से दिखाई दे रहा है। तो इस एग्जाम को सबसे पहले आपको क्लियर करना होगा और उससे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो सबसे पहले हम आपको रजिस्ट्रेशन करने के लिए सिखाते हैं। तो चलिए यहाँ पे यहाँ पे लॉगिन विथ यूजर यहाँ पे लिखा हुआ है, इस पे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और साथ ही यहाँ पे लॉगिन भी कर सकते हैं और रजिस्टर्ड भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम रजिस्टर्ड करने वाले हैं और रजिस्टर्ड करने के साथ ही साथ लॉगिन वहाँ पे हम आसानी से कर पाएंगे। तो सबसे पहले हम आपको यहाँ पे बताने वाले हैं कि अगर आपका एज अठारह प्लस है तभी आप, आप CSC center के लिए अप्लाई करें और कम से कम जो क्वालिफिकेशन है वो मैट्रिक पास होना चाहिए। इसमें अगर मैट्रिक से ऊपर है तो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिट है, लेकिन मिनिमम जो क्वालिफिकेशन है इसका वो मैट्रिक है। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारा ऑप्शन मिलता है यहाँ पे certificate course in entrepreneurship CCE यहाँ पे दिया हुआ है। तो यहाँ पे सबसे पहले लॉगिन का ऑप्शन हमारे हमारे सामने दिखाई देता है, दूसरा हमारा यहाँ पे रजिस्टर्ड का ऑप्शन दिखाई देता है। तो हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, रजिस्टर्ड पे क्लिक करने वाले हैं और सबसे पहले हम सर्टिफिकेट के लिए रजिस्टर्ड करते हैं। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने रजिस्टर्ड के लिए हमारा एक पेज ओपन हो जाएंगे। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का पेज आपके सामने ओपन हो जाएंगे। तो यहाँ पे क्या करना होगा, सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे बेसिक से एक फॉर्म है, रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं उस कैंडिडेट का आपको एक फोटो लेना है और फोटो का साइज ड्यूरेशन यहाँ पे देख सकते हैं 50 केबी, 50 केबी से कम होना चाहिए, उससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं name as government ID proof, तो आईडी प्रूफ में जो भी उसका नाम है यहाँ पे आपका उसका नाम लिख दीजिए। इसके बाद उसका मोबाइल नंबर यहाँ पे फिल कीजिए, ईमेल नंबर यहाँ पे फिल कीजिए, आधार कार्ड में जिसका नाम दिया हुआ फादर्स मदर्स, उसका वाइफ हस्बैंड जो भी नाम है उसका नाम यहाँ पे लिख देंगे। और इसके बाद आप किस स्टेट से बिलोंग करते हैं यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना होगा। तो हम यहाँ पे झारखंड से बिलोंग करने वाले हैं, जो आपको रजिस्टर्ड करके बताने वाले हैं मैं झारखंड से बताने वाला हूँ। आप अदर स्टेट से हैं तो आप अदर स्टेट भी सिलेक्ट कर सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट आ जाता है आपके सामने, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे आपको जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। तो जेंडर में आपका क्या है, जो भी गवर्नमेंट आईडी प्रूफ में जो भी है वही आपको जेंडर सेलेक्ट करना है। उसमें मेल है तो मेल सेलेक्ट करना है, फीमेल है तो फीमेल सेलेक्ट करना है। और यहाँ पे देख सकते हैं डेट ऑफ बर्थ जो गवर्नमेंट आईडी में आपका है वही आपको यहाँ पे फिल करना होगा।
तो जैसे ही आप यहाँ पे फिल करेंगे, इसके बाद यहाँ पे आपके सामने एड्रेस आ जाता है, आपको एड्रेस पूरा फिल कर लेना है। और यहाँ पे देख सकते हैं फोटो का ऑप्शन हमें मिलता है, तो यहाँ पे क्लिक करके जहाँ पे हमारा फोटो है उस फोटो को आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। तो देख सकते हैं जो हमने ये फोटो को यहाँ पे बनाया था और ये फोटो हमारा बना हुआ है, इसे आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे इस तरह से और इस तरह से ओपन करके यहाँ पे अपलोड कर लेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमारा नाम आ रहा है और साथ ही साथ फोटो का जो भी हमने नाम रखा था तो यहाँ पे हमारा कंप्लीट दिखाई दे रहा है। और इसके बाद कैप्चा कोड यहाँ पे आपको फिल करना है जो कि यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो इसके बाद हमारा पेमेंट का ऑप्शन आ जाता है। तो पेमेंट आप करा सकते हैं, चाहे आप एटीएम से करा सकते हैं या यूपीआई के माध्यम से करा सकते हैं या नेट बैंकिंग के माध्यम से करा सकते हैं। तो सबसे आसान होगा आप यूपीआई से वहाँ पे पेमेंट करा लेंगे। और पेमेंट कराने के बाद आपका फाइनली जैसे आपका पेमेंट कटेंगे, साथ ही साथ आपके ईमेल में एक आईडी पासवर्ड मिल जाएंगे। और आईडी पासवर्ड जो मिलने वाले हैं कुछ इस तरह से होगा, आपको वहाँ पे दिखा रहे हैं कुछ इस तरह से होने वाले हैं आपका आईडी पासवर्ड। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो पेमेंट आपका कटने वाला है एक हजार चार सौ उनासी रुपये बहत्तर पैसे का पेमेंट कटने वाले हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं अपना पेमेंट कटाया हूँ और इस तरह से कटा करके आप आसानी से आईडी और पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं। तो फाइनली आपने रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लिया होगा, आपका आईडी पासवर्ड मिल गया होगा। अब चलिए चलते हैं आगे। TEC certificate है उसका 10 मॉड्यूल्स है, 10 मॉड्यूल्स का आपको एग्जाम कैसे देना है उसके बारे में बताने वाले हूँ अगले वीडियो में। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, फिर मिलते हैं एक अगले एपिसोड में।